मूवी स्टार्ट होती है Minna नाम की एक लड़की से, जो कि एक फ्लाइंग चेस बोर्ड पर बैठकर अपने डैड के साथ चेस खेल रही थी। अचानक से बहुत ज़्यादा अंधेरा होने लगता है और उसके डैड उसी चेस बोर्ड के ऊपर उड़ते उड़ते दूर जाने लगते हैं। Minna बहुत ज़्यादा डर जाती है। वो अपने डैड को बहुत ज़्यादा आवाज़ भी देती है। अचानक से उसकी आँख खुलती है और उसे पता चलता है कि ये तो सिर्फ़ एक बहुत ही ज़्यादा डरावना सपना था जो उसने देखा था। उसके डैड बिल्कुल ठीक थे और उसे किचन में से आवाज़ दे रहे थे कि आकर ब्रेकफास्ट कर लो। Minna इस घर में अपने डैड के साथ रहती थी और उसके पास एक छोटा सा पेट रैट भी था। उसकी मॉम उसको और उसके डैड को छोड़कर जा चुकी थी। उसकी मॉम एक बहुत ही फ़ेमस सिंगर बनना चाहती थी और यही रीजन था जिसकी वजह से वो इन दोनों को छोड़कर जा चुकी थी। मीना और उसके डैड बिल्कुल बेस्ट फ्रेंड्स की तरह थे। आपस में हर बात शेयर भी करते थे और बहुत ही ज़्यादा फन भी करते थे। फिर कुछ अरसे के बाद मीना के डैड एक लड़की हेलेनी को डेट करने लगे थे, जिसकी बेटी का नाम Jenny था। मीना इस सारी बात से बिल्कुल खुश नहीं थी। वो नहीं चाहती थी कि उसके और उसके डैड के बीच में कोई भी आए। बट उसके डैड उसे समझाते हैं कि इन दोनों को एक फैमिली की ज़रूरत है और हेलेनी और Jenny उसकी फैमिली को कंप्लीट करेंगे। मीना अपने डैड को बताती है कि उसे सिर्फ़ अपने डैड की ज़रूरत है और उसे कोई और नहीं चाहिए। पर आखिर में जब उसे लगता है कि उसके डैड शायद अपसेट हो जाएँ तो वो इस बात को एक्सेप्ट कर लेती है और मान जाती है कि उनको इनकी फैमिली को कंप्लीट कर देना चाहिए। रात होती है और मीना सोने को जाती है। उसे हमेशा बहुत ही अजीब किस्म के Dreams आया करते थे और हर टाइम कोई ना कोई ड्रीम का मतलब ज़रूर होता था। इस बार वो ड्रीम में देखती है कि वो एक बोर्ड के ऊपर उड़ रही है और वो उड़ते उड़ते एंजॉय कर रही थी कि अचानक से वो बोर्ड एक वॉल के साथ जाकर टकरा जाता है, जिसके बाद उस वॉल में कुछ होल सा हो जाता है। जब वो दूसरी तरफ़ देखती है तो वहाँ पर उसे कुछ ब्लू कलर के लोग नज़र आते हैं। ये सारे ब्लू कलर के लोग उन मशीन्स पे काम कर रहे थे जो कि लोगों को Dreams दिखाते थे और इसी के साथ मीना की आँख भी खुल जाती है। अब सुबह हो चुकी थी और उसे बाहर एक ट्रक की आवाज़ आती है। पता चलता है कि मीना के डैड अपनी नई फैमिली के साथ यहाँ पर आ चुके हैं। मीना अपनी नई मॉम और उनकी बेटी Jenny से मिलती है और हमें पता चलता है कि Jenny एक बहुत ही ज़्यादा बदतमीज लड़की है। उसने आते साथ ही मीना के रूम पर पूरा कब्जा कर लिया था। इस सबसे मीना काफ़ी अपसेट होती है और काफ़ी जेलस भी फील करती है क्योंकि उसके डैड की अटेंशन अब बाकी लोगों को भी मिल रही थी। क्योंकि अब Jenny मीना के रूम में आ गई थी तो उसे सोने में भी बहुत मसला हो रहा था। वो अपने कानों में ईयर प्लग्स लगाती है और सो जाती है। फिर वो अपनी दोबारा से ख्वाबों की दुनिया में पहुँच चुकी थी, जहाँ पर एक बार फिर से वो उड़ रही थी। यहाँ उड़ते उड़ते वो दोबारा से उसी वॉल के पास जाती है, जिसमें अभी भी वो क्रैक था। वो इसी तरह से उस क्रैक के थ्रू दूसरी साइड पर पहुँच जाती है। यहाँ पर उसे जेफ नाम का एक ब्लू कलर का आदमी मिलता है, जो कि मीना को बताता है कि वो अपने सपनों की दुनिया में है। यहाँ पर जेफ मीना को सारी साइड दिखाता है, जहाँ पर और भी बहुत सारे लोगों के Dreams बन रहे थे। ये वही दुनिया थी जहाँ पर हर एक का ड्रीम बनाया जाता था। अचानक से यहाँ पर एक ब्लू कलर का inspector आता है, जो कि गैप को कहता है कि तुम काम अपना ठीक से नहीं कर रहे।
गैफ यहाँ पर जल्दी से मीना को छुपा देता है ताकि inspector उसे ना देख सके। वो ब्लू कलर का inspector गैफ से कहता है कि तुम स्क्रिप्ट को फॉलो नहीं कर रहे, जिसकी वजह से मीना के Dreams में मसले आ रहे हैं और वो अजीब किस्म के Dreams भी देख रही है। ये सारी बात मीना सुन रही थी कि अचानक से उसका पाँव स्लिप होता है और वो नीचे जाकर गिरती है। पता चलता है कि अब वो अपने डैड के सपनों की दुनिया में आ गई है, जहाँ पर इसी तरह के ब्लू कलर के लोग उनके ड्रीम पे काम कर रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारी मशीन्स थी और वो ब्लू कलर के लोग उन्हीं पर काम भी कर रहे थे। पता चलता है कि इस ड्रीम में उसके फादर की बर्थडे है। यहाँ पर एक ब्लू कलर का आदमी आकर मीना को एक गिफ्ट देता है, पर बजाय इसके कि मीना वो गिफ्ट अपने डैड को दे, वो उन्हें कुछ फिशेस देती है। जब सुबह होती है और मीना उठती है तो देखती है कि उसके डैड वही फिशेस खा रहे हैं जो कि उसने रात को ड्रीम में दी थी उनको। ये देखकर तो मीना बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाती है, जिसके बाद उसे समझ आती है कि वो किसी के भी ड्रीम में जाकर कुछ भी उल्टा पुल्टा कर सकती है। इसके अलावा मीना की लाइफ में अब भी एक वॉर चल रही थी जो कि थी Jenny के साथ। Jenny कोई भी मौका छोड़ नहीं रही थी कि मीना को किसी भी तरीके से अपने डैड के सामने कुछ भी बुरा साबित कर सके। यहाँ तक कि उसने मीना को ये भी कहा कि वो उसके पेट रैट को कहीं भी जाकर छोड़ आएगी। अब इसके बाद मीना सोचती है कि वो Jenny के Dreams में जाकर कुछ गड़बड़ करेगी, इसके लिए उसे गैफ की हेल्प की जरूरत थी। अब वो रात को सोती है और अपनी सपनों की दुनिया में पहुंच जाती है। वो सारी सिचुएशन गैफ को बताती है और कहती है कि मुझे Jenny के Dreams में जाना है। यहाँ पर गैफ उसे बताता है कि अगर कोई इंसान अपने सपनों की दुनिया में ज्यादा दूर रहेगा तो वो खुद ही एग्जिट हो जाता है, यानी कि उसको खुद ही उठा दिया जाता है। इसके बाद गैफ मीना को लेके जाता है Jenny के ड्रीम की दुनिया में। यहाँ पर वो जाकर उसके पेट रैट को बहुत बड़ा कर देते हैं, जो कि Jenny के साथ डांस करता है और काफी मस्ती करता है। इस तरह से इस ड्रीम को देखकर Jenny के दिल में उसके लिए प्यार आ रहा था। जब सुबह होती है तो मीना देखती है कि कैसे Jenny को बहुत ज्यादा प्यार आ रहा है उस चूहे पर। वो उसको बहुत प्यार से रख रही थी, यहाँ तक कि उसकी पिक्चर्स भी बहुत ज्यादा ले रही थी। मीना ने बहुत ही मुश्किल से अपनी और Jenny की वॉर को खत्म किया था, बट एक दिन फिर से ये शुरू हो जाती है। Jenny मीना का बहुत ज्यादा मजाक उड़ाती है अपने सोशल मीडिया फ्रेंड्स के साथ मिलकर। वो उसका मजाक उड़ाती है कि तुम कितने ही ओल्ड किस्म के कपड़े पहनती हो, तुम कितनी ओल्ड फैशन हो। एक बार फिर से मीना प्लान करती है कि वो Jenny के Dreams में जाकर चेंजेस करेगी ताकि उसको अब उसके कपड़ों से मसला ना हो। रात को वो फिर से यही सोच कर सो जाती है और दोबारा से जेफ को वही बात कहती है कि मुझे जाकर Jenny के Dreams में कुछ चेंजेस करने हैं। इसके बाद एक बार फिर से जेफ और वो पहुंच जाते हैं Jenny की सपनों की दुनिया में। यहाँ पर वो Jenny को बहुत ही ज्यादा फोर्स करते हैं कि किसी भी तरीके से मीना का वो स्वेटर खरीद ले, और ऐसा ही होता है। Jenny बहुत ही मुश्किलों से वो स्वेटर खरीद भी लेती है। यहाँ पर अचानक से एक और ड्रीम बिल्डर आता है जिसका नाम माइलो था। वो जेफ से कहता है कि जो मैंने गलती की थी वो तुम मत करना। उसने भी ऐसे ही कुछ Dreams में चेंजेस लाने की कोशिश की थी, जिसकी वजह से उसको अपनी जॉब से निकाल दिया गया था। इतनी ही देर में यहाँ पर inspector आ जाता है, जिसके बाद गेफ लग जाता है मीना को छुपाने में। यहाँ पर माइलो भी उसकी मदद करता है और ये दोनों कामयाब हो जाते हैं मीना को छुपाने में। अब सुबह होती है तो जेनी बहुत ही ज्यादा अजीब बिहेव कर रही थी क्योंकि वो खुद भी काफी परेशान थी कि उसके साथ हो क्या रहा है। उसको मीना की ड्रेसिंग पसंद आने लगी थी और वो खुद भी उसी तरह से ड्रेसिंग करने लगी थी। पहले उसे वो रैट पसंद आ गया और अब मीना के क्लोथ्स इस तरह का बिहेवियर चेंज होने की वजह से उसकी बदतमीजियां भी बढ़ने लगी थी क्योंकि वो खुद भी डिस्टर्ब होने लगी थी। जेनी घर में बहुत ही अजीब बिहेव कर रही थी जिसकी वजह से उसकी मॉम हेलेना को लगता है कि जेनी को वापस ले जाना चाहिए और इसी वजह से वो दोनों पैकिंग करने लगते हैं कि जेनी को लेकर वो दोबारा से शहर चले जाएंगे। अब पैकिंग करते हुए जेनी को मिलती है मीना की डायरी जिसमें उसकी बहुत सारी ड्राइंग्स बनी थी Dream World की। और इसी तरह जेनी को लगता है कि उसके अजीब ड्रीम्स और अजीब बिहेवियर के पीछे मीना का हाथ जरूर है। जेनी अब सोच लेती है कि वो मीना से बदला जरूर लेगी, जिसकी वजह से वो अपनी मॉम से कहती है कि हमें शहर वापस नहीं जाना और हम यहीं पे रहेंगे। इसके बाद वो मीना को तंग करने के लिए उसके डैड के साथ बहुत ज्यादा क्लोज होने लगती है और स्लोली हर उस चीज पे कब्जा करने लगती है जो कि मीना की फेवरेट थी। अब इन सारी चीजों से मीना भी डिस्टर्ब होती है और वो जेनी के साथ बहुत अजीब बिहेव करने लगती है, जिसकी वजह से उसके पेरेंट्स उससे बहुत ही ज्यादा हर्ट होते हैं और वो उनकी नजरों में बहुत ही बुरी बन जाती है। मीना फिर से सोचती है कि वो जेनी के ड्रीम्स में जाएगी और इस बार वो उसको एक बहुत ही ज्यादा हॉरर किस्म का ड्रीम दिखाएगी ताकि जेनी बहुत ज्यादा डर जाए। जेनी को स्पाइडर से बहुत ज्यादा डर लगता था और मीना का यही प्लान था कि उसके ड्रीम में एक बहुत ही बड़े से स्पाइडर को लेकर जाएगी। जब वो उसके ड्रीम में उस स्पाइडर को लेकर जाती है, वो स्पाइडर तो बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और यहाँ वहाँ घूमने लगा था, जिससे जेनी इतना ज्यादा डर गई थी कि वो एक बहुत ही अजीब जगह पर जाकर गिर गई थी। ये वो जगह थी जहाँ पर सारे ड्रीम बिल्डर्स खराब मशीन्स को रखा करते थे। मीना इस चीज से बहुत ज्यादा डर जाती है कि जेनी इतने नीचे गिरी है। इस सारे शोर से वहाँ पर inspector भी पहुंच जाता है। जब वो देखता है कि यहाँ पर क्या हाल हो रहा है तो वो इस सारी चीज का ब्लेम देता है गेफ को और उसको उसकी पोजीशन से हटाकर सफाई का काम दे देता है। सुबह जब ये सब लोग उठते हैं तो मीना देखती है कि इस गिरने की वजह से जेनी की तबीयत बहुत ज्यादा खराब है और वो इसी वजह से एक कोमा में जा चुकी है। उसको खुद पे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो बहुत ही बुरा फील करती है, जिसके बाद वो अपनी सारी गलती को एक्सेप्ट करती है अपने डैड के सामने और उनको कहती है कि मैं सारी चीज को ठीक भी करूंगी। रात को मीना जब अपने रूम में जाती है सोने के लिए तो उसके रूम में उसकी मॉम आती है। मीना उनको देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है और उनसे पूछती है कि आप मुझे छोड़कर कहाँ पर गई थी। मीना की मॉम उन्हें बताती है कि मैं तो कहीं पे भी नहीं गई थी। जब मीना उनसे हेलिनी और जेनी के बारे में पूछती है तो वो कहती है कि ऐसे तो कोई लोग हमारी लाइफ में है ही नहीं। मीना ये सारी बातें सुनकर बहुत ज्यादा खुश होती है, जिसके बाद वो अपनी मॉम को हग कर लेती है। वहां पर उसकी मॉम के पीछे उसे एक हुक दिखाई देता है और वो समझ आती है कि ये सारा का सारा एक ड्रीम था। ये ड्रीम बिल्डर्स की एक चाल थी ताकि मीना वहां से ना उठे और जेनी के ड्रीम में जाने की कोशिश ही ना करे। मीना एक बार फिर से सोती है और प्लान करती है कि वो दोबारा जेनी के ड्रीम में जरूर जाएगी। वहां पर अब inspector भी राउंड पर था। मीना उससे छुपकर बहुत ही मुश्किलों से जेनी के ड्रीम में पहुंच जाती है और उसी ट्रैश एरिया में जाती है जहां पर जेनी गिरी थी। वो उसको लेकर वहां से निकलती है। इतने में वहां पर वो बड़ा सा स्पाइडर भी पहुंच जाता है।
अब उस spider से छुपते छुपते वो बहुत ही डिफरेंट किस्म के ड्रीम्स में पहुंच जाती है जो सारे के सारे Jenny के थे। इन छोटे ड्रीम्स को देखकर Minna को समझ आता है कि Jenny के डैड उसे और उसकी मॉम को छोड़कर बहुत साल पहले जा चुके थे और ये दोनों अब बहुत ही ज्यादा उदास और अकेले रहते थे और यही रीजन था जिसकी वजह से Jenny बहुत ही ज्यादा अजीब हो गई थी और वो पहले बिल्कुल भी ऐसी नहीं थी। अब Minna गेफ की हेल्प लेकर ये सारे छोटे ड्रीम्स को डीएक्टिवेट कर देती है और डिलीट कर देती है ताकि उसे इन सारे ड्रीम्स की कोई भी मेमोरी ना रहे। Minna चाहती थी कि उसको दोबारा ये ड्रीम्स कभी ना आए और वो फिर से एक बहुत ही अच्छी बेटी और बहन बनकर रहे। Jenny का ड्रीम बहुत ही ज्यादा लंबा होता जा रहा था और इसी वजह से वो लोग यहाँ से निकलने में कामयाब हो गए थे और इस सब के लिए वो inspector भी इनकी हेल्प कर रहा था। जब Jenny सुबह उठती है तो वो कोमा से बाहर आ चुकी थी और वो फिर से एक बहुत ही अच्छी लड़की बन चुकी थी। इसके बाद एंड में हम देखते हैं कि ये सब लोग एक हैप्पी फैमिली की तरह रह रहे हैं, जहाँ पर Jenny और Minna बिल्कुल बहनों की तरह हैं और इनके पेरेंट्स इनसे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। दूसरी तरफ ड्रीम बिल्डर्स अपने नए प्रोजेक्ट्स और अपने नए ड्रीम्स पर लगे रहते हैं और इसी के साथ ही मूवी एंड हो जाती है।